अब हम लोग पढ़ेंगे प्रश्नावली 2.3, चैप्टर 2 बहुपद का ये प्रश्नावली 2.3 है। इस एक्सरसाइज को शुरू करने से पहले कुछ कंसेप्ट है जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे देखिए, ये कंसेप्ट है बहुपदों के लिए विभाजन एल्गोरिथम क्या होता है, ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो आइए पहले इसको हम समझ लेते हैं, उसके बाद एक्सरसाइज को हम शुरू करेंगे। यहाँ देखिए कंसेप्ट को हम यहाँ पे लिख लिए हैं, बहुपदों का विभाजन एल्गोरिदम ये क्या होता है इसको समझिए। एक फार्मूला होता है पी एक्स बराबर जी एक्स गुना Q x plus R x, जहाँ पी एक्स क्या है तो भाज्य है, जी एक्स क्या होता है भाजक होता है, क्यू एक्स क्या होता है तो भागफल होता है, और आर एक्स जो है शेषफल होता है। ठीक है, अब इस फार्मूला में एक शर्त भी होता है। ये जो आप आर एक्स देख रहे हैं तो आर एक्स की घात छोटा होता है जी एक्स की घात से। तो अगर ये दोनों आपको याद है तो प्रश्नावली 2.3 आप आसानी से बना सकते हैं। अब यहाँ देखिए कि ये हम क्या लिखे हैं इसको समझिए, और ऐसे लिखा हुआ है इसका मतलब क्या है। पी एक्स यानी कि पी एक्स को हम इस प्रकार लिख सकते हैं। अगर कोई बहुपद पी एक्स के रूप में है तो उसको हम भाज्य के रूप में लिखेंगे, और जी एक्स है तो वो हो जाएगा आपका भाजक, यहाँ पे रहेगा क्यू एक्स यानी कि भागफल, और जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो शेषफल आता है उसको हम लिखेंगे आर एक्स से। ठीक है, तो यही होता है विभाजन एल्गोरिदम का सूत्र, ये आपको याद रखना है। अब देखिए ये जो कंसेप्ट कर रहा है इसको समझिए। आर एक्स की घात यानी कि इसका जो पावर होगा ये हमेशा छोटा होगा इसके पावर से। कहने का मतलब है कि अगर शेषफल टू एक्स प्लस तीन है तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, यहाँ पे होना चाहिए एक्स स्क्वायर। ठीक है, यानी कि इसका घात एक है तो इसका घात कितना है दो है, तो इसका ज़्यादा होना चाहिए और इसका घात कम होना चाहिए। ठीक है, शेषफल का घात हमेशा छोटा होता है भाजक के घात से, ये आपको याद रखना है। देखिए ये जो फार्मूला है, जब आप चैप्टर वन पढ़ रहे थे तो उसमें यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका था, उसी के आधार पर भी है। उसमें क्या था कि पी एक्स के जगह पर ए था, इसके जगह पर बी था, इसके जगह पर क्यू था, प्लस शेषफल के जगह पर आर था। ये है आपका यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका, और इस फार्मूला को बोलते हैं विभाजन एल्गोरिदम। ठीक है, तो ये वाला और ये वाला दोनों याद रखिएगा, और बाकी चलिए हम एक्सरसाइज को अब शुरू करते हैं। प्रश्नावली 2.3 सवाल नंबर एक को देखिए। इसमें कहता है कि विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करके निम्न में px को gx से भाग देने पर भागफल तथा शेषफल ज्ञात कीजिए।
इसमें तीन सवाल आपको दिया हुआ है, इसमें दो बहुपद भी दिया हुआ है, पी एक्स और जी एक्स। प्रश्न में कह रहा है कि पी एक्स को जी एक्स से भाग देना है, यानी कि इसमें इससे भाग देना है और इसका जो भागफल आएगा और शेषफल आएगा उसको बताना है। ठीक है, तो आइए सवाल नंबर एक को हम सॉल्व करते हैं। देखिए सवाल नंबर एक का एक, इसमें दिया है पी एक्स बराबर इतना और जी एक्स बराबर इतना। पी एक्स में जी एक्स से भाग देना है और फिर इसका भागफल और शेषफल लिखना है। ठीक है, तो यहाँ हम लिखेंगे चूँकि विभाजन एल्गोरिदम से एल्गोरिदम से, ठीक है। देखिए पी एक्स पी एक्स दिया हुआ है x cube minus three x square plus पाँच एक्स माइनस तीन, इसको भाग देना है जी एक्स से और जी एक्स आपका दिया हुआ है एक्स स्क्वायर माइनस दो। अब भाग कैसे दिया जाता है, अगर आपको नहीं आता है भाग देने के लिए तो हम इस पर एक वीडियो बना चुके हैं। आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ पे क्लास नाइन्थ में जा कर के प्लेलिस्ट में और वहाँ से बहुपद वाला वीडियो आप देख लीजिएगा, उसमें बहुत सारा वीडियो बनाया हुआ है कि भाग कैसे दिया जाता है। ठीक है, अब देखिए भाग कैसे दिया जाता है इसको समझिए। यहाँ पे पहला पद देखिए क्या है, एक्स क्यू, और यहाँ पे क्या है, एक्स स्क्वायर है। तो ये है एक्स क्यू और यहाँ पे है एक्स स्क्वायर। तो इसमें हम कितना से गुना कर दे कि एक्स क्यू हो जाए। तो देखिए एक्स स्क्वायर है, अगर इसमें हम एक्स से गुना कर देते हैं तो क्या बन जाएगा, एक्स क्यू बन जाएगा, इसके बराबर हो जाएगा। ठीक है, तो एक्स स्क्वायर में हम गुना करेंगे एक्स से तो हो जाएगा एक्स क्यू। ये पहला वाला जो पद रहता है जितना रहता है उतना हमको यहाँ पे लिखना होता है। ठीक है, अब देखिए माइनस टू है तो माइनस टू को एक्स से गुना करेंगे तो माइनस टू एक्स हो जाएगा। तो इसके सामने लिखेंगे यहाँ पे माइनस टू एक्स, सजा के लिखेंगे। ठीक है, अब इसको सॉल्व करते हैं। अब देखिए इसको घटाया जाता है तो घटाव में चिन्ह चेंज हो जाता है, ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा। अब प्लस का एक्स क्यू माइनस का एक्स क्यू ये कैंसिल हो गया। अब क्या बचा, तो देखिए माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, यहाँ लिखेंगे minus three x square plus पाँच एक्स और प्लस दो एक्स, ये दोनों को जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा आपका प्लस सात एक्स, माइनस तीन है यहाँ लिखेंगे माइनस तीन। अब इसको सॉल्व करना है। यहाँ देखिए यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे क्या है, माइनस है। तो प्लस में अगर हम गुना करते हैं माइनस से तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। ठीक है, यानी कि जो ये पहला वाला पद रहता है ये हमको यहाँ पे लिखना होता है। अब देखिए एक्स स्क्वायर है, यहाँ भी एक्स स्क्वायर है। अब इसमें हम कितना से गुना कर दें कि तीन हो जाए, तो इसमें हम गुना करेंगे सिर्फ तीन से। ठीक है, तो एक्स स्क्वायर में जब तीन से गुना करिएगा तो ये हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर।
अब देखिए माइनस दो है तो माइनस दो को आप गुना करेंगे माइनस तीन से तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस और दो तिया हो जाता है छः। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, ये माइनस है तो ये हो जाएगा प्लस, ये प्लस है तो ये हो जाता है माइनस। देखिए माइनस थ्री एक्स स्क्वायर और प्लस थ्री एक्स स्क्वायर ये कट जाएगा, क्या बचा तो सात एक्स माइनस तीन माइनस छः ये दोनों जुटेगा तो माइनस नौ हो जाएगा, ठीक है। तो जब हम इसको सॉल्व किए तो भागफल इतना आया और शेषफल इतना आया, तो इसको हम लिखेंगे यहाँ पे अतः भागफल बराबर एक्स माइनस तीन और शेषफल आया है सात एक्स माइनस नौ, यही आपको लिखना था। ये क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे सवाल नंबर दो को हम लिख लिए हैं। देखिए इसमें दिया है पी एक्स बराबर एक्स का पावर चार minus three x square plus चार एक्स प्लस पाँच और जी एक्स दिया हुआ है x square plus one minus x. इसमें इससे भाग देना है और फिर इसका भागफल और शेषफल लिखना है, ठीक है। तो देखिए ये एक बहुपद है और बहुपद जब भी लिखा जाता है तो स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखा जाता है, या तो पावर को घटते क्रम में लिखिए या फिर पावर को बढ़ते क्रम में लिखिए। तो ये तो सही लिखा हुआ है, लेकिन इसको देखिए एक्स स्क्वायर फिर यहाँ पे प्लस एक लिख दिया है और माइनस एक्स एक्स यहाँ पे लिखा है। तो इसको पहले हम सजा के लिखेंगे। यहाँ देखिए इसको हम लिखेंगे एक्स स्क्वायर, फिर लिखेंगे माइनस एक्स को, ठीक है, फिर लिखेंगे प्लस एक। तो ऐसे लिखिए या ऐसे लिखिए, दोनों एक ही लिखा हुआ है, ठीक है। लेकिन ये बहुपद का मानक रूप नहीं है, ये मानक रूप है। बहुपद इस रूप में लिखा जाता है, या तो पावर को घटते क्रम में लिखिए या फिर बढ़ते क्रम में लिखिए, ठीक है। तो ये आपका पी एक्स दिया हुआ है, ये जी एक्स दिया हुआ है। अब इसमें इससे भाग देते हैं, तो यहाँ लिखेंगे चूँकि विभाजन एल्गोरिदम से, ठीक है। पी एक्स जो दिया हुआ है उसको पहले यहाँ पे लिख लेते हैं, एक्स का पावर चार minus three x square plus चार एक्स प्लस पाँच, और इसको भाग देना है जी एक्स से, और जी एक्स दिया हुआ है x square minus x plus one, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इस बहुपद में प्रथम पद है एक्स का पावर चार और यहाँ पे है एक्स स्क्वायर, तो इसमें हम कितना से गुना कर दे कि इतना हो जाए, ठीक है। ये आपको हर हाल में करना है। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर है तो इसमें हम गुना करेंगे एक्स स्क्वायर से, तो जब इसमें आप इतना से गुना करिएगा तो हो जाएगा एक्स का पावर चार, ठीक है। अब देखिए माइनस एक्स है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, तो इसमें इससे गुना करेंगे तो ये होगा माइनस माइनस प्लस माइनस हो गया। अब एक्स में एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे तो होता है एक्स क्यू। अब प्लस एक है तो इसमें गुना करेंगे इससे तो ये हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब जब हम इसमें इसको घटाएंगे तो साइन चेंज हो जाता है, तो ये प्लस में है तो ये हो जाएगा माइनस, ये माइनस है तो ये हो जाएगा प्लस, ये प्लस है तो हो जाएगा माइनस। देखिए x का पावर चार, x का पावर चार, ये प्लस में है, ये माइनस में है, ये कैंसिल हो जाएगा। अब क्या बचा, तो एक्स क्यू, तो यहाँ पे लिखेंगे एक्स क्यू। अब देखिए माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर, जब ये दोनों को हम जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा माइनस चार एक्स स्क्वायर। अब प्लस चार एक्स है तो इसको लिखेंगे, प्लस पाँच है तो यहाँ पे बाकी को हम लिख देंगे। अब यहाँ पे प्रथम पद है x का पावर तीन और यहाँ पे है x का पावर दो, तो इसमें हम कितना से गुना करें कि इतना हो जाए, तो यहाँ देखिए प्लस एक्स, ठीक है। जब एक्स स्क्वायर में प्लस एक्स से आप गुना करेंगे तो ये हो जाएगा आपका x का पावर तीन। प्रथम पद जो रहता है इसको हर हाल में यहाँ पे लिखना होता है, ये ध्यान में रखिएगा। और फिर बाकी जो बचा हुआ है उसके साथ गुना कर दीजिए। अब माइनस एक्स है, यहाँ पे प्लस एक्स है, तो गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। प्लस एक में जब एक्स से हम गुना करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स। अब इसमें इसको घटाते हैं तो जब घटाते हैं तो साइन चेंज हो जाता है, ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, ये प्लस है तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। देखिए प्लस में एक्स क्यू है और माइनस में एक्स क्यू है तो ये कैंसिल हो जाएगा। अब क्या बचा, तो माइनस चार एक्स स्क्वायर और यहाँ पे प्लस एक्स स्क्वायर है, तो इसमें इसको जब जोड़ेंगे तो ये बचेगा माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब चार एक्स है, उसमें एक्स को अगर हम घटा देंगे तो यहाँ बचेगा थ्री एक्स प्लस पाँच। ये प्रक्रिया हम जब तक करते हैं जब तक शेषफल का जो घात है छोटा ना हो जाए इससे, ठीक है। जब इसका घात छोटा हो जाएगा इससे तो फिर हम छोड़ देते हैं। तो अभी हम देख रहे हैं कि दोनों का घात क्या है, बराबर है। यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, यहाँ भी एक्स स्क्वायर है, यानी दोनों का घात क्या है, बराबर है। इसका मतलब है कि एक चरण हमें आगे और करना होगा। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे माइनस है, यहाँ प्लस है, तो अगर प्लस में हम माइनस से गुना करेंगे तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। अब यहाँ एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे थ्री एक्स स्क्वायर है, तो एक्स स्क्वायर में अगर हम गुना कर देते हैं तीन से तो ये हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो ये वाला जो था इतना हम यहाँ पे लिख दिए, बाकी जो बचा हुआ है उससे गुना कर दीजिए। तो माइनस एक्स को अगर हम माइनस तीन से गुना करेंगे तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, और एक्स को तीन से गुना करने पर थ्री एक्स हो जाएगा। फिर देखिए प्लस वन है, इसको गुना करना है माइनस तीन से, तो प्लस माइनस माइनस एक में तीन से गुना करेंगे तो तीन हो जाएगा।
अब साइन चेंज होता है तो ये माइनस है तो ये हो जाएगा प्लस, ये प्लस है तो ये हो जाएगा माइनस, ये माइनस है तो ये हो जाएगा plus. Minus three x square और प्लस थ्री एक्स स्क्वायर ये क्या हो जाएगा, कट जाएगा। यहाँ देखिए प्लस थ्री एक्स है और माइनस थ्री एक्स है, ये भी कट जाएगा। पाँच और तीन ये जुट जाएगा तो आठ बचेगा। तो शेषफल आया आठ और भाज भागफल आया है इतना, तो इसको हम यहाँ पे लिखेंगे। अतः भागफल बराबर x square plus x minus तीन और शेषफल बराबर आठ। ये आपका आंसर हो गया। अब हम लोग सवाल नंबर तीन को सॉल्व करेंगे। इसमें दिया है पी एक्स बराबर एक्स का पावर चार माइनस पाँच एक्स प्लस छः और जी एक्स बराबर दिया हुआ है टू माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है। और इस बहुपद में इस बहुपद से भाग देना है और भागफल और शेषफल को लिखना है, ठीक है। तो देखिए ये जो दिया हुआ है इसको हम बढ़िया से पहले लिख लेंगे। टू माइनस एक्स स्क्वायर है तो इसको हम लिखेंगे minus x square plus two. ये बहुपद घटते क्रम में है तो इसको भी हम घटते क्रम में लिखेंगे, तभी इसमें इससे हम भाग देंगे, ठीक है। अब आइए यहाँ लिखेंगे कि चूंकि विभाजन एल्गोरिदम से, अब देखिए जी एक्स है minus x square plus two और पी एक्स दिया हुआ है एक्स का पावर चार माइनस पाँच एक्स प्लस छः, ठीक है। अब यहाँ देखिए माइनस एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे एक्स का पावर चार है, ये प्लस में है और यहाँ माइनस में है, तो ये माइनस में है तो यहाँ लिखेंगे माइनस, तो माइनस में माइनस से गुना करेंगे तो हो जाएगा प्लस। अब एक्स स्क्वायर है तो इसमें हम गुना करेंगे एक्स स्क्वायर से, तो इसमें जब इससे गुना करेंगे तो ये हो जाएगा आपका एक्स का पावर चार। अब देखिए प्लस दो है, यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर है, तो इसमें आप गुना करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस दो एक्स स्क्वायर। अब यहाँ प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, प्लस माइनस ये कट गया। अब बच गया यहाँ पे टू एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स प्लस छः, बाकी जो बचा हुआ है इसे यहाँ पे उतार लेंगे। अब यहाँ पे देखिए कि प्रथम पद टू एक्स स्क्वायर है और यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर है, तो इसमें हम कितना से गुना करें कि इतना हो जाए, तो यहाँ पे माइनस है तो पहले यहाँ लिखेंगे हम माइनस, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस। अब एक्स स्क्वायर है, यहाँ भी एक्स स्क्वायर है, इसमें अगर हम दो से गुना कर देते हैं तो हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। प्लस टू है, यहाँ पे माइनस टू है, तो प्लस माइनस माइनस दो में दो से गुना करेंगे तो चार होगा।
अब देखिए ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, प्लस माइनस कट गया, बच गया माइनस पाँच एक्स प्लस छः और प्लस चार जुड़ जाएगा तो प्लस दस। अब देखिए शेषफल का घात एक है और भाजक का घात दो है, तो इससे इसका घात कम हो गया, तो अब हम इसको सॉल्व नहीं करेंगे, यानी कि ये शेषफल आ गया है और ये भागफल आ गया है। तो यहाँ पे लिखेंगे अतः भागफल बराबर माइनस एक्स स्क्वायर माइनस दो तथा शेषफल बराबर माइनस पाँच एक्स प्लस दस। ये भागफल आया और ये शेषफल आया, यही आपका आंसर हो जाएगा।